हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आपको पता होगी कि jtet 2020 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुकी है और सितंबर के लास्ट तक इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है उसके आने की चांसेस हैं। इसी के बिहाफ में आज हम jtet paper 1 का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है उसको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हम 2012 के Pedagogy सेक्शन से शुरुआत करते हैं तथा इसमें जो भी हम लोग प्रश्न और उसके उत्तर की चर्चा करेंगे वो ऑफिशियल आंसर की से लिया हुआ है, इसीलिए घबराने की 1% भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर 1 है हम लोग का Pedagogy सेक्शन का, उससे शुरू करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 1, जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य है बच्चे ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया है, बच्चे को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए, व्यवस्था फेल हुई है, बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है। तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा तीसरा नंबर, बच्चा फेल, अ, सॉरी व्यवस्था फेल हुई है, the system has failed. उसके बाद दूसरा क्वेश्चन पे आते हैं कि शिक्षण अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है, और जो ऑप्शंस हैं बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, रटने को प्रोत्साहित करके, अग्र शिक्षण की तकनीक अपनाकर, परीक्षा परिणामों पर केंद्रित होकर। और जो इसका आंसर है वो हो जाएगा एक नंबर, अर्थात बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, एडप्टिंग चाइल्ड सेंटर्ड Pedagogy। ठीक है, उसके बाद जो तीसरा प्रश्न है कि बीजों का अंकुरण संकल्पना के शिक्षण की सबसे प्रभावी पद्धति है, और इसके जो ऑप्शंस हैं विद्यार्थियों द्वारा पौधे के बीज बोना और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना, श्यामपट्ट पर चित्र बनाना और वर्णन करना, बीज की वृद्धि की चित्र दिखाना, विस्तृत व्याख्या करना। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा एक नंबर, अर्थात कि विद्यार्थियों द्वारा पौधे के बीज बोना और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना। उसके बाद हम लोग चलते हैं चौथा प्रश्न पे कि समावेशी शिक्षा कक्षा में विविधता का उत्सव बनाती है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार रिपीट करते रहता है। ठीक है, तो समावेशी शिक्षा इसके जो ऑप्शन कौन-कौन से हैं, कक्षा में विविधता को उत्सव मनाती है, दाखिले संबंधी कठोर प्रक्रियाओं को बढ़ावा देती है, तथ्यों की शिक्षा से संबंधित है, हाशिए पर स्थित वर्गों से शिक्षकों को सम्मिलित करता, अ, करने में संबंधित है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा एक नंबर, कक्षा में विविधता को उत्साह, उत्सव मनाती है। ठीक है, उसके बाद जो प-, पांचवा प्रश्न है वो है कि निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, और इसके जो ऑप्शंस है लघुरात्मक प्रश्न, मुक्त उत्तर वाला प्रश्न, अ, सत्य या असत्य, या फिर निबंधात्मक प्रश्न। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा नंबर, सत्य या असत्य। उसके बाद हम लोग, अ, छठा प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है।
इसके ऑप्शन है केवल प्रभा सॉरी प्रस्तावित पाठ्यपुस्तकों पर आधारित अनुदेश, परीक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त करने पर बल, बार बार ली जाने वाली परीक्षाएँ, समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा तीसरा नंबर, बार बार ली जाने वाली परीक्षाएँ, ठीक है। उसके बाद जो सातवां प्रश्न है कि एक शिक्षक प्रश्न पत्र बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न परीक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहे हैं। वह मुख्य रूप से प्रश्न पत्र की देश के बारे में चिंतित करते हैं। और इसके जो ऑप्शन है, संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करना, प्रश्नों के प्रकार, विश्वसनीयता या फिर वैधता। तो इसका जो आंसर है, इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर, संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करना। उसके बाद जो आठवां प्रश्न है कि विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि शिक्षा शास्त्रियों को स्वतंत्र रूप से तर्कना नहीं करनी चाहिए। बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं यह प्रासंगिक सॉरी अप्रासंगिक है। शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। एक शिक्षक को हमेशा कक्षा कक्ष के अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए। और इसका आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर, अर्थात कि शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। नौवां प्रश्न, विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित होता है? और इसके जो ऑप्शन है, बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर जानते हैं, किसी भी कीमत पर विद्यार्थियों को अच्छे ग्रेड मिलने चाहिए, विद्यालय बाह्य परीक्षा निकायों की अपेक्षा ज़्यादा सक्षम है, आकलन बहुत किफ़ायत होना चाहिए, ठीक है। और इसका जो आंसर है, इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर, अर्थात कि बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने प्रशिक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर जानते हैं। उसके बाद जो दसवां प्रश्न है कि शिक्षार्थी व्यक्तिगत विभिन्नता दर्शाते प्रदर्शित करते हैं, अतः शिक्षक को सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए, कठोर अनुशासन सुनिश्चित करना चाहिए, परीक्षाओं की संख्या बढ़ानी चाहिए या फिर अधिगम की एक समान गति पर बल देना चाहिए। और इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर, सीखने की विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए। उसके बाद हम लोग ग्यारह नंबर प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है। और इसके जो ऑप्शन है, सभी की विकास दर समान नहीं होती है, विकास हमेशा रेखीय होता है, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतर संबंधित नहीं है। और इसका जो आंसर हो जाएगा ये एक नंबर हो जाएगा, अर्थात सभी की विकास दर समान नहीं होती है। उसके बाद बारह नंबर देखते हैं कि मानव विकास के क्षेत्रों में विभाजित किया जा।
किया जाता है, जो है इसके ऑप्शन है शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक, संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक और सामाजिक मनोवैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक। और चौथा ऑप्शन है कि शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक और सामाजिक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक। ठीक है, उसके बाद आगे चलते हैं, तेरह नंबर देखते हैं। एक शिक्षिका पाठ्यवस्तु और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ती है और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम डैश पर आधारित है। और जो ऑप्शन है वो है कि अधिगम के शास्त्रीय अनुबंध, फिर पुनर्बलन के सिद्धांत पर, अधिगम के सक्रिय अनुबंधन पर या फिर ज्ञान के निर्माण पर। तो इसका आंसर हो जाएगा चौथा नंबर, ज्ञान के निर्माण पर, कंस्ट्रक्शन ऑफ द नॉलेज. ठीक है, उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि जब बच्चे की दादी उसे अपनी माँ की गोद से लेती है तो बच्चा रोने लगता है। बच्चा डैश के कारण रोता है। इसके ऑप्शंस कौन-कौन से हैं? सामाजिक दुश्चिंतता या फिर संवेगात्मक दुश्चिंतता या अजनबी दुश्चिंतता या फिर वियोग दुश्चिंतता। तो इसका आंसर हो जाएगा चौथा नंबर, वियोग दुश्चिंतता। ठीक है, उसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है। इसके ऑप्शन हैं अपने सामाजिक मानदंड बनाना, समाज में बड़ों का सम्मान करना, सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन या फिर सामाजिक मानदंडों का सदैव अनुपालन करना। और इसका आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर, अर्थात कि सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आते हैं। राज्य स्तर की एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों को तैयार करते समय एक विद्यालय लड़कियों को वरीयता देता है, यह दर्शाता है। और इसके ऑप्शंस हैं वैश्विक प्रवृत्तियाँ, प्रयोजनात्मक उपागम, प्रगतिशील चिंतन या फिर लैंगिक पूर्वाग्रह, जेंडर बायस। तो इसका आंसर हो जाएगा चौथा नंबर, जेंडर बायस अर्थात लैंगिक पूर्वाग्रह। ठीक है, उसके बाद सत्रह नंबर देखते हैं कि वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं। ऑप्शन हैं अनुवांशिक, नैतिक, शारीरिक या फिर सामाजिक। तो इसका आंसर हो जाएगा चौथा नंबर, सामाजिक, सोशल। ठीक है, उसके बाद अठारह नंबर देखते हैं कि एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए विविधपूर्ण कार्य का उपयोग करती है, वह डैश से प्रभावित है।
और इसके ऑप्शन हैं कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत, गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत, वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत। तो इसका आंसर हो जाएगा दो नंबर, अर्थात कि गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत, ठीक है। उसके बाद उन्नीस नंबर देखते हैं, एक शिक्षिका अपने आप से कभी भी प्रश्नों से के उत्तर नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चाएँ और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह उपागम डेस के सिद्धांत पर आधारित है। और इसके ऑप्शन है अनुदेशनात्मक सामग्री के उचित संगठन, अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करना और भूमिका प्रतिरूप बनाना, फिर सीखने की तत्परता या फिर सक्रिय भागीदारिता। और इसके जो आंसर है, इसका आंसर हो जाएगा चौथा नंबर, अर्थात कि सक्रिय भागीदारिता, ठीक है। उसके बाद बीसवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? और इसके जो ऑप्शन है, बैठने की उचित व्यवस्था, शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता, विषय वस्तु या अधिगम अनुभवों की प्रकृति या फिर विषय वस्तु में प्रवीणता। और इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर भी चौथा हो जाएगा, अर्थात mastery over the subject matter, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। और इसके ऑप्शंस हैं, धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर व्यवहार के स्पष्ट नियम बनाकर नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में शामिल करके कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए इस पर कठोर निर्देश देकर, ठीक है। और इसका जो आंसर है ये तीसरा नंबर हो जाएगा, अर्थात कि नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके, ठीक है। बाईस नंबर प्रश्न देखिए, छोटे शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे इसके ऑप्शन है वे एक दूसरे से प्रश्न के उत्तर सीख सके, पाठ्यक्रम को बहुत जल्दी पूरा कर सके, वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सके या फिर शिक्षक कक्षा कक्ष को बेहतर तरीके से नियंत्रित कर सके। तो इसका आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर, अर्थात कि वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सके। उसके बाद तेईस नंबर, जब एक निरोग्य बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? और इसके ऑप्शन से बच्चे की निरोग्यता के अनुसार उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव देना चाहिए, उसे अन्य विद्यार्थियों से अलग रखना चाहिए, सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए या फिर प्रवेश परीक्षा लेनी चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर, अर्थात कि सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए।
चौबीस नंबर देखिए, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रिय गामक अवस्था किसके साथ संबंधित है? और इसके ऑप्शन है अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण, तार्किक रूप से समस्या समाधान की योग्यता, विकल्पों के निर्वचन और विश्लेषण करने की योग्यता, सामाजिक मुद्दों से सरोकार। और इसका जो आंसर है वो एक नंबर हो जाएगा, अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण।
पच्चीस नंबर पे आते हैं, मानव व्यक्तित्व परिणाम है पालन पोषण और शिक्षा का, अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का, केवल वातावरण का, केवल अनुवांशिकता का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दूसरा नंबर, अर्थात कि अनुवांशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया पर, ठीक है। फिर ट्वेंटी फाइव हो गया, ट्वेंटी सिक्स पे आते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि शिक्षार्थी हमेशा समूहों में ही बेहतर सीखते हैं। शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रमों में ऐसा ही बताया गया है। इससे प्रत्येक विद्यार्थी को अनुशासित करने के लिए शिक्षकों को बेहतर अवसर मिलते हैं। बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीके से सीख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चौथा नंबर इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद ट्वेंटी सेवन नंबर पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? और इसके ऑप्शन है प्रकलन का परीक्षण करना, समस्या के प्रति जागरूकता, प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना, प्रकलन का निर्माण करना। और इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हम हमारा दो नंबर, समस्या के प्रति जागरूकता, ठीक है। उसके बाद अट्ठाईस नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? अनुभाविक, भावात्मक, आध्यात्मिक या फिर व्यावसायिक। तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर, अर्थात कि भावात्मक, इफेक्टिव, ठीक है। उसके बाद ट्वेंटी नाइन नंबर कि जब बच्चा कार्य करते हुए उबने लगता है तो यह इस प्रकार बात का संकेत है कि इसका ऑप्शन है कि संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार-बार हो रहा है, बच्चा बुद्धिमान नहीं है, बच्चे के सीखने की योग्यता नहीं है, बच्चे को अनुशासित करने की ज़रूरत है। और इसका जो आंसर है ये हो जाएगा एक नंबर, अर्थात कि संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार-बार हो रहा है। उसके बाद तीस नंबर देखते हैं, प्रायः शिक्षार्थियों की त्रुटियाँ डैश की ओर संकेत करती है। और इसके जो ऑप्शन है वे कैसे कर सीखते हैं, यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता है, सीखने की अनुपस्थिति, शिक्षार्थियों के सामाजिक आर्थिक स्तर। और तो इसका आंसर हो जाएगा कि यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता है, ठीक है। धन्यवाद। इसके मैथमेटिक्स पोर्शन की हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और जो बेल का आइकन है उसे भी आ, क्लिक कर दीजिएगा ताकि जो अगला वीडियो हमारा आएगा उसका नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच जाए। धन्यवाद।